हेलो एवरीवन, आज के हमारे ट्यूटोरियल में हम लोग सीखेंगे कि किस तरह एक रियल लाइफ ऑब्जेक्ट के ऊपर हम कोई भी चीज़ प्रिंट करवा सकते हैं। आप लोगों ने देखा होगा कि मार्केट में कुछ ग्लासेस या मग्स अवेलेबल होते हैं जिनके ऊपर कोई टेक्स्ट राइट किया गया होता है। आज हम देखेंगे कि CoralDRAW में वो चीज़ हम कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं एक इमेज इंपोर्ट करवाता हूँ यहाँ पर। अब यहाँ पर हम लोगों ने एक बॉक्स की इमेज इंपोर्ट की है। यहाँ पर मैं एक टेक्स्ट राइट कर लेता हूँ। अब मेरा जो मेन यहाँ पर मकसद है वो ये है कि ये चीज़ मैंने यहाँ पर लिखनी है। अभी तक हम लोग जब यहाँ पर टेक्स्ट लिख रहे थे तो आप लोग देख रहे थे कि पर्सपेक्टिव इसका इतना ज़्यादा क्लियर नहीं है, यानी कि यहाँ पर वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि ये टेक्स्ट अलग लिखा हुआ है और जो इमेज है वो एक अलग ऑब्जेक्ट है। लेकिन आप लोग जब देखते हैं ग्लासेस के ऊपर या मग्स के ऊपर जो टेक्स्ट लिखा होता है वो एग्जैक्टली लग रहा होता है कि वो उसके ऊपर ही लिखा हुआ है और उसके साथ ही उसकी जो भी शेप होती है उसके साथ वो मैच कर रहा होता है। तो इसका सबसे आसान तरीका ये है कि आपने जो भी टेक्स्ट लिखा है, ठीक है, आपने उसको सेलेक्ट किया हो, उसके बाद आप लोगों ने जाना है ऑब्जेक्ट के टैब में। यहाँ पर आप लोगों को एक ऑप्शन मिलेगा ऐड Perspective, इसको आप क्लिक कर लें। क्लिक करने के बाद आपके पास यहाँ पर चार डॉट्स आ रहे हैं। आप ये कर सकते हैं कि हर एक को सिलेक्ट करके किसी भी एक पॉइंट के ऊपर ड्रॉप करवा सकते हैं। और अब यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि पहले जिस तरह टेक्स्ट लिखा हुआ था और अब जिस तरह टेक्स्ट लिखा हुआ है, इनमें कितना ज़्यादा डिफरेंस है। देखने वालों को अब ये चीज़ क्लियर है कि ये टेक्स्ट इसी बॉक्स के ऊपर लिखा हुआ है, बजाय इसके कि ये अलग से ऑब्जेक्ट कंसीडर किया जा रहा हो और जो बैकग्राउंड ऑब्जेक्ट है वो अलग से। अगर यही ऑब्जेक्ट आप चाहते हैं कि यहाँ पर शो हो तो सिंपली हमें सिर्फ इन्हीं पॉइंट्स को ड्रैग करना है और ख़ुद से पर्सपेक्टिव डिफाइन करना है। और ये देखिए हम लोगों ने कितनी आसानी से एक टेक्स्ट को एक दूसरे ऑब्जेक्ट के ऊपर ऐड करवाया है और ये दोनों ऑब्जेक्ट्स अब डिफरेंट भी नहीं लग रहे।